सचाई तो ये है कि कॉंग्रेस पार्टी हमें कमजोर होती दिख रही है अरसा तक हमने उसकु सफन बीदर बनाने के लिए प्रयास किया लेकिन उसके रुची दिए कोई जगर रुखते नहीं है रहते नहीं दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र की ग्रेंड ओल्ड पार्टी होने का दावा करने वाली कॉंग्रिस में आंत्रिक लोकतंत्र इतना मजबूत नहीं है कि वो नहरू गांधी परिवार से अलग कोई दूसरा चहरा अपने नेत्रित्व के लिए चुन सके नहरू से लेकर राहूल गांधी तक ने कॉंग्रिस पार्टी की कमान अपने हातों में रखी है यहां तक की देश के बड़े पदों पर आसीन होने के लिए भी युक्यता नहीं बलकि नहरू गांधी परिवार का बर्थ सर्टिफिकेट ही काफी होता है तब ही तो राहूल गांधी की पार्टी बेर ताजपोशी से पहले हर दावेदार को रास्ते से हटा दिया गया था कोई आवाज उठाता भी है तो उसे पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया जाता है या कॉंग्रेसी संस्कृति का अवाला दे कर चुप करवा दिया जाता है नहरू गांधी परिवार के खिलाफ आवाज ना उठा ना ही कॉंग्रेस संस्कृति रही है इस परिवार ने शडियंत्रों का ऐसा मकर जाल बुन रखा है कि सब इसमें फंस्ते चले जाते हैं भारत की पहले प्रधान मंत्री पत के लिए कॉंग्रेस पार्टी और देश की भी पहली पसंद सरदार वनलब भाई पतेल थे लेकिन चालाक नेहरू ने अपनी चमक, दमक और शडियंत्र से सरदार पतेल को पीछे हटने के लिए मजबूर कर दिया था इसी तरह शास्तुरी जी की मृत्यू के बाद जप्रधान मंत्री पत के लिए मुरार जी देशाई, गुलजारी लाल नंदा और के कामराज के नाम सब से आगे थे लेकिन बाजी माले गई थी नेहरू की बेटी इंदिराग गांदी युग्यता पर परिवार को तवज्जो देने की कीमत भी देश ने खूप चुकाई है नहरू की गरत नीतियों से निस्तोबासट में चीन से युद्ध भी देश को छेलना बड़ा था इंदिराग गांदी ने जा देश पर जबरन इमर्जेंसी थोपी ती तो वहीं इंदिराग गांदी की हध्या के बाद हजारों सिक्कों का कटले आम होता रहा और भारत के ददकालीन प्रधान मंत्री राजिव गांदी हाथ पर हाथ धरे बैचे रहे इतना ही नहीं इन दंगों में मारे गई लोगों के परिजनों से माफी मागने के बजा है अजीब बयान देते नजर आए देश को दोखा देने के अलावा नहरू कांदी परिवार ब्रष्टचार में भी आगे ही रहा है गोटाले और ब्रष्टचार की दीमक तो नहरू के जमाने में ही पैदा हो गई थी 1948 जीप खरीद गोटाला 1951 साइकल आयात गोटाला 1958 मुंदला गोटाला और इस दीमक को इंदिरा और राजिव ने बड़े प्यार से पालने पोस्टने का काम किया 1983 मारूती गोटाला 1976 कुओ ओल डी 1981 अंतूले ट्रस्ट सीमेंट गोटाला 1987 HDW दलाली 1987 बोफोर्स गोटाला सोनिया और राहूल को राजिनीती के साथ साथ गोटाले करने का लाइसेंस भी विरासत में ही मिला था मा बेटी नैशनल हेराल्ड ब्रष्टचार मामले में जमानत पर फिलाल बाहर है सोनिया गांधी ने तो ब्रष्टचार का लाइसेंस गांधी परिवार के दामाद रॉबर्ट वाडरा को भी जारी करवा दिया था जमीन खरीद से जुड़े कई मामलों में दामाद वाडरा का नाम जुड़ा है सोनिया राहुल के बाद इनके वारिसों के नाम भी सामने आने लग गए है बेटी प्रियंका तो इस रेस में सबसे आगे हैं ही दामाद रॉबर्ट वाडरा भी 2019 से सांसद बनने के सपने देख रहे है और हाल फिलाल नया नाम इनके बेटे का भी जुड़ गया है फिलाल कॉंग्रिस का पूरा फोकस राहुल गांदी की एक और रिलांजी पर है जो उन्हें गमंडिया गटबंदन के साथ होती नजर आ रही है आखिर राहुल के लिए भरषचाचारियों और परिवार वादियों के गटबंदन से बढ़िया मंच और कोई हो भी नहीं सकता